नमश्कार दोस्तों मैं इंकुर उपार्थियाए स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल शेर मार्केट एनलिसिस में यहाँ पे आखरी के कुछ मिंटों में बजार में शार्प करेक्शन आई है इसपेशली निफ्टी में लगबग 50 पॉइंट नीचे आ गया है निफ्टी और डेज लो पे है एक्चुली में यह करेक्शन केवल और केवल आपके लिए एक्सपारी रिलेटेड लग रही है मेरे को और इसी के चलते मैंने आप सभी के साथ अपने टेलिग्राम पे कॉल शेर करी है निफ्टी बैंक निफ्टी की देखे पहले ही आपको मैं बताना चाहता हूं यह जो कॉल है यह रिस्क वाली कॉल है क्योंकि हम यहां पे ओवरनाइट लेके जा रहे हैं यह फर्स्ट कॉल है जो ओवरनाइट लेके जा रहा हूँ मैं कल के लिए और market को लेकर view positive है, इसलिए ये call दिये है, आपके साथ भी share करना चाहता हूँ कि क्या view है, short मैं विल्कुल discuss करूँगा, nifty 19,395 पे trade कर रहा है, यहां से मेरे को लगता है कि जो आपके लिए आज गिरावट आई है, ये केवल और केवल expiry related move है, और market 19 350 break नहीं करना चाहिए, औ उसके बाद दुबारा उपर आना चाहिए, और जिसवीज में उनने 40-450 के levels को मैं देख रहा हूँ, DAO futures भी 30 points positive heat rate कर रहे है, negative कुछ दिख नहीं रहा है, केवल expiry related है, इसलिए negative दिख रहा है मेरे को, तो वो आपके लिए दुबारा positive हो सकता है, जापे हमने positive view रखा है, same bank n charts पे भी strong दिख रहा है, और यहां को यह expiry related move नहीं है, इसलिए यह अभी भी हरे निशान में बना हुआ है, और nifty के साथ नीचे जरूर आ गया है, बढ़ यहां से दुबारा से एक reversal आना चाहिए, जो ऊपर लेके जाएगा, और bank nifty का charts भी positive है, जो मेरे को positionally 43,900 प्लस 44,200 तक के levels दिखा रहा है, तो यही एक view रखते हुए, मैंने आप सभी के साथ, दौनों जगा एक के call share करिये next week की, और proper stop loss follow कीजिए करना, यह मेरी आप लोगों से request रहेगी, अभी तो add the level पे ही चल रहे है, जो भी share कर रहा है, तो यह एक update थी, अब आप सभी के साथ यहां पे टिकर आये भी 14 मिनट रहे हैं, वो थोड़ा negative है, बट बजार जाता कुछ नीचे जाना ही नीचे है, और उपर भी नहीं जाएगा, 450 पे call writing भी है, तो आज यह जो writers है ना, इन्होंने पूरा squeeze कर दिया है market को, और वहीं के वहीं market दम तोड़ देगा, दौनों तरफ की writing वाल देड़ परसेंट नीचे है, बोश लिम्टेड एक त्याईए परसेंट नीचे है, चोला मंदलम फाइनेस एक त्याईए परसेंट ऊपर है, बी एए सेफ साड़े 6 परसेंट ऊपर है अपने रिजर्ट के बार, इरकॉन इंटरनेशनल का फेवरेट है, पैसा भी बहुत लो परसेंट भागा था, अपोलो हॉस्पीडल नंबर्स के बास साढ़े तीन परसेंट भाग रहा है, यह हॉस्पीडिलिटी सेक्टर अच्छा कर रहा है, और इसलिए मैंने आपके साथ 40 शेर्ट के था, टार्गेट दन वे तो वह भूख भी हो चुका है, अपडेट देती द इन मैं से अगर किसी स्टॉक के बारे में आप डीटेल में रिजर्ट जानना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, बाकी अपनी तरफ से तो मैं आपके साथ शेर करूँगा ही कुछ स्टॉक के इस्पेशली नंबर्स, यह होगी आपके लिए अपडेट, मार 1200 पोजे ते 25,500 नेगेटिव अबड़ उल्टा हो गया है, पिदिक भडे निशान में जानना चाहिए, बिएक के सेक्टर लगवग अधे परसनन नीचे दिख रहा है, इस टॉक मेंड़ परसनन नेचे दिख राहा है, इस अजिस जोंठ लगवग अधे परसनन नीचे दिख Metropolis CDSL बहुत ही बढ़िया तेजी में दिख रहा है CDSL 1700 हो गया बाई सब्सक्राइब एंटा टेक आज 12% टूटा है KRBL 10% टूटा है SKF इंडिया 7% अमबर एंटरप्राइस 6% MCX 6% Reliance continue गिरता जा रहा है और यहीं आज निफ्टी में प्रेशर बनाने का काम कर रहा है लगबग 1% नीचे है बट क्या ही गिर रहा है क्यों ही गिर रहा है समझ महीं नहीं आरी चीज़ है कब तक और परेशानी देगा सेम HDFC बैंक क्यों गिर रहा है पता नहीं चलना चीज़ है क्या हो रहा है अदानी पावर आज एक बार आपके लिए फिर मोस्ट एक्टिव में नाम सामने आता हुआ दिख रहा है 52 वीग हाई के फिंटेक, CDSL, PFC, PC, BN, Pels, PN, COP यह कुछ हाइस पे है वहीं अदानी गुरुप से अदानी विलमार अपने 52 वीग लो पे आके खड़ा हो गया है आपके लिए 300 रुपे का बाहु दिखा दिया है निफ्टी में 21 शियर्स पोजिटिव है 29 शियर्स नेगेटिव है जहां पे लीड कर रहा है अदानी एंटरप्राइज हिंदुस्तान यूनिलीवर, ONGC और पोजिटिविटिविटी को लीड कर रहा है M&M साड़े 4% से भी ज्यादा की तेजी इसके नंबर भी आने है अई अभी तक तो आय नहीं है बट नंबर से पहले बड़ी तंगडी तेजी देखने को मिल रही है Apollo Hospital 2nd stock है जो अपने results का बड़ी बड़ी तेजी में है तो अभी के लिए इतना ही update next video में stock specific बात करेंगे thank you so much for watching this video have a great day guys